हेलो गाइस, आप सभी का बाला की रोसो यूटूब चैनल पर स्वागत है आज की रेषिपी है आलू मेथी की सबजी बनाना वो भी बिलकुल सिंपल तरीके से तो आईए बनाते हैं आलू मेथी की सबजी अलू मेथी बनाने के लिए ये हमने एक उच्छी मेथी ली है इसको मैंने अच्छे से धो कर साफ करके बारी कट कर लिया है ये मैंने चोटे आलू लिये हैं इसको मैंने दो टकुडों में कट कर लिया है मैंने इनको उबाला है पहले और ये मैंने दो प्याज और ये चार हरी मिर्च 15-20 मैंने लस्टन की करियानी है तो ये मैंने चोपर लिया है अब मैं ये प्याज भी इस चोपर में कट करके ढावड़ूंगी और साथ ही ये 4 हरी मिर्च और 15-20 मैंने लस्टन की करियानी है इनको मैं चोपर में चोप कर लेती हूं और ये मैंने चोपर में इसको मोट मुटा चौप कर लिया है यह देखो यह मैं निकड़ाई को गयास पर गरम होने के लिए रख दिया है अब मैं इसमें ओईल डालूंगी ओईल हमारा गरम हो चुका है अब मैं इसमें जीरा डाल दूंगी और साथ ही मैं इसमें यह तोफट किया हुआ सेट गाविंगी और इसे निकड़ करूंगी मैंने आज एक है अलू में प्याज और लख्तन डाला है इससी बड़ा ही स्वाधिश्ट में इसे अलू बलकत प्यार होते हैं आज के अंदर आधा चमज हल्दी पोडर और आधा चमज में लाल निर्ची पोडर दालूगी नमक भी आधा चमज डालूगी आप अपने नमक स्वाधनुसा दाल सकते हैं और इसे मेंस कर दूंगी, इसी के साथ मैं इसले मेथी डाल दूंगी, जिससे की मेथी हमारी अच्छे से बुन कर त्यार हो जाएगी मेथी हमारी बुल चुकी है, अब मैं ये अंगा लूंगी इसमें, इसे अच्छे से निक्स करूँगी और इसे में ढखके, दो से तीन मिनट के लिए पकने दूंगी, तो आएए चेक करते हैं, ये हमारी अलीने की अच्छे से बुल बन कर त्यार हो चुकी है, अब मैं इसमें आम्चु पोडर डालूंगी, आप चाहे इसे स्कीप भी कर सकते हैं, मैं इसमें एक छोटा चमच, आम्चु पोडर डाल रही हूं और इसे मिक्स करेंगी, ये आम्चु पोडर अच्छे से मिक्स हो चुका है, ये हमारे आलूमेथी बन कर त्रियार हो चुके हैं, इलकुल बढ़िया तरह से, अब मैं गैस केक लिम को बन कर देती हूं, और आलूमेथी को एक बाउल में सर्फ करूँगी, और ये हमारे आलूमेथी की सबजी बन कर त्यार हो चुकी है, अगर हमारी वीडियो आपको अच्छे लगी तो लाइक करें, शेयर करें और सस्क्राइब करना ना भूलें, धन्यवाद,